हेलो फ्रेंड्स, यदि आपको बच्चा नहीं लग रहा है या प्रेगनेंसी का आप प्लान कर रहे हैं और फिर भी ये कंसीव करने में आप असफल हैं, यानी कि बार बार कोशिश के बाद भी आपका प्रेगनेंसी टेस्ट नेगेटिव आ रहा है, तो आप सोच रहे होंगे कि आखिर क्या कारण है कि आप प्रेगनेंसी नहीं हो पा रही है या आप माँ बन नहीं पा रही हैं। तो मैं drsushilasaini, gynecologist and obstetrician, आज आपको इनफर्टिलिटी के यानी कि बच्चा नहीं लगने के कारण और उपाय दोनों चीज़ बताने जा रही हूँ। तो बने रहिए मेरे साथ इस पूरे वीडियो में आखिर तक। सबसे पहले बात करेंगे कि इनफर्टिलिटी होती क्या है, यानी कि यदि बच्चा नहीं लग रहा है तो कब उसे इनफर्टिलिटी लेबल किया जाता है। जब कपल मैरिड होता है और एक साल तक लगातार साथ रहता है और एक साल के बाद भी उसे प्रेगनेंसी नहीं होती है तो उसे हम लोग इनफर्टिलिटी कहते हैं। तो जब साथ रहने का जो क्राइटेरिया बोला जाता है तो उसमें पूरा साथ रहने की बात की जाती है कि कई बार क्या होता है कि कपल हस्बैंड कहीं और काम कर रहा होता है, वाइफ कहीं और काम कर रही होती है और वो महीने में एक या दो बार या तीन बार मिल पाते हैं। उसमें हम लोग मिलने की फ्रिक्वेंसी डिसाइड नहीं करते हैं, बट डेफिनेटली साथ रहने से फ्रिक्वेंसी बढ़ जाती है और एक साल तक लगातार कोशिश करने के बाद भी प्रेगनेंसी नहीं होती है तो उसे इनफर्टिलिटी कहा जाता है। अब बच्चा नहीं लगने के प्रॉब्लम दोनों पार्टनर्स में हो सकती है, यानी कि मेल पार्टनर की भी हो सकती है और फीमेल पार्टनर की भी हो सकती है। तो मेल पार्टनर का जो बेसिक प्रॉब्लम आता है कि वो सीमन एनालिसिस में होता है, यानी कि या तो स्पर्म्स का नंबर कम आ रहा है या उसकी क्वांटिटी कम है या उसकी क्वालिटी ठीक नहीं है। तो ऐसी स्थिति में सीमन एनालिसिस कराने से, यानी कि जो पानी की जांच बोला जाता है वो कराने से हमें काफ़ी हद तक आइडिया लग जाता है कि मेल पार्टनर की एग्जैक्ट प्रॉब्लम क्या है। अब यदि उसमें स्पर्म्स का नंबर कम आता है या क्वालिटी कम आती है या मोटिलिटी कम आती है, यानी कि चलने वाले स्पर्म्स कम होते हैं, तो ऐसी स्थिति में आगे के फर्दर टेस्ट कराए जाते हैं जो कि सीमन एनालिसिस की रिपोर्ट पर डिसाइड किए जाते हैं। सेकेंड प्रॉब्लम हार्मोन्स का हो सकता है कि यानी कि टेस्टोस्टेरोन का लेवल कम आ रहा हो या एल एच एफ एस एच का लेवल बढ़ गया हो या कोई थायराइड का या प्रोलैक्टिन का प्रॉब्लम हो सकता है। तो इस तरीके से मेल पार्टनर की जो इन्वेस्टिगेशंस की जाती है उसमें सीमन एनालिसिस किया जाता है, हार्मोन एनालिसिस किया जाता है और एक सोनोग्राफी किया जाता है जिसमें टेस्टिस का यानी कि स्क्रोटल एरिया का सोनोग्राफी किया जाता है, जिससे कि टेस्टिस की हेल्थ के बारे में पता चल पाता है। जब तीनों टेस्ट में कोई भी प्रॉब्लम निकलती है तो उसके हिसाब से आगे का ट्रीटमेंट किया जाता है। अब दूसरा अपना फीमेल पार्टनर होते हैं, तो फीमेल पार्टनर में अगर अपन रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स की बात करते हैं तो यूट्रस होता है, दोनों तरफ ट्यूब्स होती हैं और ओवरीज होती हैं। तो जो बेसिक मैकेनिज्म है बच्चा लगने का कि अंडे दाने के अंदर यानी कि ओवरी के अंदर अंडा बनता है और अंडा वहाँ से फूटता है। फूटने के बाद ट्यूब्स के द्वारा वो इस तरीके के मूवमेंट के द्वारा ओवम को पिकअप कर लिया जाता है, यानी कि अंडे को ट्यूब के अंदर ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। और जब अंडा ट्यूब के अंदर पहुंचता है और जब आ, कपल का इंटरकोर्स होता है तो आ, जो स्पर्म होता है वो वजाइना से थ्रू सर्विक्स से होते हुए यूट्रस से फेलोपियन ट्यूब में पहुंचता है और वहाँ पे फर्टिलाइजेशन होता है और एम्ब्रायो बनता है। वहाँ से जो जाइगोट बनता है वो नीचे आकर बच्चेदानी के अंदर इम्प्लांट होता है। तो ऐसी स्थिति में हमें अंडेदानी में अंडा बनना चाहिए, ट्यूब्स ओपन होनी चाहिए, उनको फंक्शनल होनी चाहिए, यानी कि ओवम को वो कैप्चर करने में कैपेबल होनी चाहिए। फिर ट्यूब के अंदर मोटिलिटी होनी चाहिए ताकि वो एग को आगे ट्रांसफ़र कर सके।
फिर इसके बाद में वो पेटेंट भी होनी चाहिए ताकि आगे उसका रास्ता खुला मिले। और इधर से अगर हम देखते हैं तो स्पर्म्स एग तक पहुंचने चाहिए और जब एम्ब्रायो बन जाता है तो वापस यूट्रस में आकर इम्प्लांट होने के लिए वहाँ का जो लेयर है यानी कि एंडोमेट्रियम है उसका थिकनेस और उसकी क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए। तो ये सारी चीज़ें असेस करने के लिए हमें बेसिकली एक सोनोग्राफी की रिक्वायरमेंट पड़ती है। सबसे पहले सोनोग्राफी से हमें यूट्रस के बारे में, ओवरीज के बारे में और ट्यूब्स के बारे में बहुत सारी नॉलेज मिल जाती है कि बच्चेदानी के अंदर कोई गांठ, पॉलिप या कोई एडहीजन या कोई सेप्टम, पर्दा या और किसी प्रकार की कोई बीमारी तो नहीं है। इसी प्रकार अंडे दाने के अंदर कोई सिस्ट हो सकती है, ट्यूमर हो सकता है या उसमें पॉलीसिस्टिक ओवरीज हो सकती है या उसमें अंडा बनाने की कैपेसिटी नहीं है, तो ये भी बहुत सारी चीज़ें सोनोग्राफी से पता चल जाती है। अब ट्यूब्स की पेटेंसी चेक करने के लिए हमें एक ट्यूब टेस्ट करना पड़ता है कि जो सोनोग्राफी से होता है तो उसे सोनोसाल्पिंगोग्राफी बोलते हैं, और एक नीचे से दवाई डालकर एक्सरे खींचा जाता है जिसको कि एच एस जी के नाम से जानते हैं, यानी कि हिस्ट्रोसाल्पिंगोग्राफी बोलते हैं, जिससे कि दोनों तरफ की ट्यूब की पेटेंसी चेक की जाती है कि दोनों तरफ की ट्यूब्स खुली हैं या बंद हैं। तीसरा असेसमेंट हमें ओवरीज के लिए करना होता है कि इसमें हार्मोन एनालिसिस करना पड़ता है, यानी कि अंडे दाने के अंदर अंडा बनाने की कैपेसिटी कितनी है, तो वो देखने के लिए हमें ए एम एच टेस्ट कराना पड़ता है, यानी कि एंटी मुलेरियन हार्मोन होता है। दूसरा उसमें F S H, L H और ईस्ट्रोजन का लेवल भी चेक किया जाता है। साथ में थायराइड हार्मोन और प्रोलैक्टिन हार्मोन का भी अंडा बनाने की कैपेसिटी पे फ़र्क पड़ता है, तो वो भी चेक किए जाते हैं। तो ये बेसिक जो टेस्ट किए जाते हैं इससे अंडा बनाने की कैपेसिटी के बारे में पता चलता है। और जब अंडा बनाने की कैपेसिटी ठीक होती है तो आगे फर्दर ऑल्टरनेट डे सोनोग्राफी कर कर अंडे की ग्रोथ को यानी कि फॉलिकल को मॉनिटर किया जाता है, जिसे कि ओव्यूलेशन स्टडी कहा जाता है। तो उसमें ऑल्टरनेट डे सोनोग्राफी की जाती है और ये देखा जाता है कि फॉलिकल कितना ग्रो कर रहा है। और जब 18 से 20 एम एम तक अगर फॉलिकल पहुंच जाता है तब वो रप्चर होता है। तो अगली सोनोग्राफी ये देखने के लिए की जाती है कि फॉलिकल रप्चर हुआ या नहीं हुआ, यानी कि अंडा फूटा या नहीं फूटा। तो ये सारी चीज़ें हमें सोनोग्राफी से पता चलती हैं। और सोनोग्राफी, हार्मोन टेस्ट और ब्लड टेस्ट करा के और एक पेटेंसी टेस्ट यानी कि ट्यूब्स का जो एच एस जी कराते हैं, इन सब से हमें काफ़ी हद तक ये आइडिया लग जाता है कि एग्जैक्टली प्रॉब्लम किस लेवल पर है। अब सपोज़ कि बच्चेदानी के अंदर कोई पर्दा है तो उसका दूरबीन डालकर उसे पर्दे को हटाया जाता है। दूसरा, अगर बच्चेदानी अंदर से चिपकी हुई है यानी कि एडिजन्स हैं तो भी वो दूरबीन से उसका इलाज किया जाता है, या उसमें कोई पॉलिप है या गांठ है तो उसे भी दूरबीन डालकर हटाया जाता है। अब यदि ट्यूब्स में कोई प्रॉब्लम आ रही कि ट्यूब्स ब्लॉकेज है तो पेट के अंदर दूरबीन डालकर और नीचे से दूरबीन डालकर उसके थ्रू तार डालकर उसको ब्लॉकेज को खोला जाता है और ऊपर से दूरबीन डालकर उसे चेक किया जाता है कि हाँ ये आप प्रोसीजर सक्सेसफुल हुआ या नहीं हुआ। क्योंकि ऐसा नहीं कि 100% केसेस के अंदर तार डालने से नली का ब्लॉकेज खोला जा सकता है, बट डेफिनेटली कुछ हद तक सफलता हासिल की जाती है।
इसी के साथ ही यदि बच्चेदानी के अंदर कोई गांठ है या और कोई प्रॉब्लम है तो उसका इलाज भी दूरबीन से संभव है, यानी कि गांठ को हटा दिया जाता है, यानी कि जो फाइब्रॉइड्स होते हैं उनकी माइमेक्टमी की जाती है। और फाइब्रॉइड का एक पूरा वीडियो हमने रिकॉर्ड किया जिसमें सारे क्यू एन ए सेशन हमने लिया था और वो आप हमारे यूट्यूब पे जाकर और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक भी मिल जाएगा, वहाँ जाकर आप देख सकते हैं। इसी प्रकार यदि ओवरी के अंदर कोई सिस्ट है, कोई चॉकलेट सिस्ट है या कोई डर्मोइड सिस्ट है या कोई ट्यूमर है तो उसको भी दूरबीन से हटाया जा सकता है। इन्हीं के साथ एक और प्रॉब्लम होती है एंडोमेट्रियोसिस के, जो जनरली दूरबीन डालने के बाद ही पता चलती है, जिसमें आते हैं ट्यूब्स के साथ चिपक जाती है या अंडेदानी दोनों आपस में चिपक जाती है, तो उसमें क्या चॉकलेट कलर का फ्लूइड इकट्ठा हो जाता है, जिसे खून की गांठ भी बोलते हैं या चॉकलेट सिस्ट भी बोलते हैं, जो कि एक प्रकार है एंडोमेट्रियोसिस का। तो ऐसी स्थिति में ट्यूब्स ओवरीज प्रॉपर वर्क नहीं कर पाती, तो दूरबीन डालकर इन सबको सेपरेट किया जाता है और जो भी खून के थक्के बन जाते हैं उनको हटा दिया जाता है ताकि फर्टिलिटी इम्प्रूव हो सके और प्रेगनेंसी हो सके। तो इस तरीके से आपको ये समझ में आ गया कि फर्टिलिटी के लिए फीमेल और मेल पार्टनर दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है, दोनों में ही प्रॉब्लम्स हो सकती हैं और दोनों के प्रॉब्लम्स के जो कारण है वो हमने अभी आपको समझाया है और उनका मोटे तौर पर इलाज भी हमने समझा दिया है। अब यदि कई बार लगता है कि अंडा नहीं बन रहा तो अंडा बनने की भी दवाई दी जाती है और अगर मेडिसिन से नहीं काम चल रहा तो उसमें इंजेक्शन्स भी लगाए जाते हैं और फिर उसको फॉलिकल को ट्रैक सोनोग्राफी से कर लिया जाता है। और कई किसी किसी का अंडा बनता है लेकिन फूटता नहीं है तो उसमें अंडा फूटने का इंजेक्शन भी लगा दिया जाता है। और यदि आपकी ट्यूब्स ब्लॉक हैं, अंडा नहीं बन रहा है, तो ऐसी स्थिति में आपको फिर आईवीएफ की सलाह दी जाती है, यानी कि टेस्ट ट्यूब बेबी की सलाह दी जाती है। इसी प्रकार यदि सीमन के अंदर सीमन में स्पर्म्स नहीं है, एजोस्पर्मिया या स्पर्म्स का नंबर बहुत कम है या नंबर ठीक है लेकिन उनकी मोटिलिटी यानी कि वो चल फिर नहीं सकते हैं, मोटिलिटी कम होने के कारण भी प्रेगनेंसी नहीं होती, तो ऐसी स्थिति में फिर आईवीएफ का सहारा लिया जाता है। तो आजकल हमारे पास एक से एक नई टेक्निक आ गई है जिसमें कि हम लोग प्रेगनेंसी डेफिनेटली कपल को दे ही पाते हैं, यानी कि या तो नॉर्मल प्रेगनेंसी हो सकती है या असिस्टेड रिप्रोडक्शन हो सकता है। असिस्टेड रिप्रोडक्शन के अंदर नॉर्मल मेडिसिन्स वगैरह दी जाती है, मेडिसिन से नहीं काम चलता है तो फिर इंजेक्शन्स दिए जाते हैं और उसके बाद में आईयूआई यानी कि इंट्रा यूटेराइन इंसेमिनेशन भी ट्राई किया जाता है और उसके बाद भी यदि प्रेगनेंसी नहीं होती तो आईवीएफ यानी कि टेस्ट ट्यूब बेबी भी किया जाता है। तो इस तरीके से आप अपनी प्रॉब्लम लेकर जब डॉक्टर के पास पहुंचते हैं तो डॉक्टर पूर्णतया आपका पूरा असेसमेंट करता है, आपका कारण पता करता है कि किस कारण से आपको प्रेगनेंसी नहीं हो पा रही है और उसका फिर पूरा इलाज भी आपको समझा देते हैं। तो मैं समझती हूँ कि सारा जो मोटे तौर पर फर्टिलिटी को या इनफर्टिलिटी को कवर किया जा सकता था वो हमने सारे टॉपिक इसमें या सारे पॉइंट्स हमने इसमें कवर किए हैं। फिर भी आपका यदि कोई पॉइंट छूट गया या कोई क्वेरी छूट गई है कमेंट बॉक्स में लिख के पूछ सकती हैं और हम उसका जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे। हम आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।